आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को खुलासा करूंगा कि आप किस तरीके से अपना import shipment without CHA clearance करा सकते हैं। तो भाई मैं इस वीडियो को डिवाइड करूंगा तीन सेक्शन में। सबसे पहला कि how to choose the right CHA, second when to choose the right CHA, third how to import without using a CHA. सबसे पहले बात करते हैं how to choose the right CHA। देखिए मेरे हिसाब से तो हर एक CHA राइट होता है, बस बात आती है एफिशिएंसी की। कोई आपका काम थोड़ा एफिशिएंटली करा देता है, कोई थोड़ा कम एफिशिएंसी के साथ कराता है। फिर भी एक राइट CHA चुनने से पहले आप लोगों के ब्रेन में कुछ पॉइंट्स है जो आप लोग कंसिडर कर सकते हैं, थोड़ा देख सकते हैं कि ये पॉइंट्स आपका CHA जो है वो मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है। और ये करेंगे तो आप लोगों को 99% चांसेस है कि एक अच्छा CHA मिल जाएगा। सबसे पहला पॉइंट है जो आप लोगों को देखना है कि जब भी आप CHA के साथ डील कर रहे हैं तो कि वो कितना प्रोएक्टिव है और कितना कोलैबोरेटिव है। मतलब जब भी आप इनिशियली इंपोर्ट कर रहे हैं तो इनिशियली क्या होता है कि इंपोर्ट करते टाइम आप लोगों को थोड़ा सा extra guidance, extra extra documentation, extra process related knowledge चाहिए होगी। और आप लोग ये ज़रूर ध्यान देना जब भी आप किसी CHA के साथ बात कर रहे हैं अपनी अपकमिंग शिपमेंट के रिलेटेड, तो वो कितना ज़्यादा आपको प्रोएक्टिवली आंसर कर रहा है, कितना ज़्यादा वो आप लोगों के साथ कोलैबोरेट करने की कोशिश कर रहा है और आपको समझाने की कोशिश कर रहा है। एडवांस में आपको बता रहा है कि ये ये डॉक्यूमेंट्स आप प्रिपेयर कर लेना, इस इस, इस आइटम में आपको ये ये डॉक्यूमेंट्स पढ़ने वाले। तो, तो Proactiveness और कोलैबोरेशन मेरे हिसाब से is one of the most important point जब भी आप CHA को हायर करने जाते हैं तब। सेकंड पॉइंट है Domain Expertise. ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब भी आप किसी CHA को फाइनलाइज करें तो उससे पहले ये ज़रूर देख लें कि आपके CHA को जो भी आप आइटम इंपोर्ट करने वाले हैं उसका प्रायर Customs Clearance कराने का एक्सपीरियंस है। इसके लिए आप उससे ये पूछ सकते हैं कि भाई आपके पास कोई और पार्टी है जो सेम प्रोडक्ट इंपोर्ट करती है, और ये भी जान सकते हैं कि भाई मैं ये प्रोडक्ट इंपोर्ट करने वाला हूँ तो इसके रिलेटेड मेरे पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए ताकि जब भी ये प्रोडक्ट इंडिया में आए तो बहुत ईजिली Customs Clearance हो जाए। Domain expertise is one of the is also one of the very very important factor before choosing any right CHA. Third है Port Coverage और पोर्ट एक्सपेंशन। मतलब जिस भी पोर्ट में आप इंपोर्ट कराने वाले हैं, सपोज आप दिल्ली से आए, सपोज आप मुंबई में आए, तो मुंबई में नावा शेवा में उस CHA का एक फिजिकल ऑफिस होना चाहिए। ऐसा नहीं हो कि उसका ऑफिस दिल्ली में है और मुंबई में किसी और customs house agent के थ्रू आपका काम करवा दे रहे हैं। वैसे हम लोग भी ऐसा ही करते हैं, बहुत सारे CHA ऐसा करते हैं, बट it's always better कि जिस भी पोर्ट में आप इंपोर्ट करने वाले हैं उस पोर्ट में उस customs house agent का फिजिकल ऑफिस हो और फिजिकल प्रेजेंस हो, तो आपका काम जो है बहुत ईजीली और बहुत रॉकेट की स्पीड में हो जाता है। फोर्थ पॉइंट है Pricing. ये ज़रूर ध्यान रखें जब भी आप किसी customs house agent से या फ्रेट फॉरवर्डिंग एजेंट से Pricing ले रहे हैं, कोटेशन ले रहे हैं, तो वो आपको एक राइट Pricing दे। क्योंकि मैंने भाई अपने टाइम पे आ, सच बताऊं तो मैंने अपने टाइम पे जिस काम के दो हज़ार रुपये लगते हैं उस काम के मैंने दस दस हज़ार रुपये भी लिए हैं और बहुत सारे चीज़ें ऐसा लोग करता भी हैं। जनरली नए इंपोर्टर्स के साथ ये चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉमन हो जाती है, तो ये चीज़ का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको एक फेयर Pricing मिल रही है, क्योंकि आप लोगों को नहीं पता किस चीज़ के कितने Pricing लगते हैं। इसका क्या तरीका है पता करने का, उसके लिए है 5th point कि आप एक टाइम पे चार पांच CHA से ज़रूर बात करें, एक ही CHA के साथ बात करके उसको फाइनलाइज ना कर लें। इसका फ़ायदा ये रहता है कि जब आप तीन चार लोगों से बात करते हैं तो आप लोगों को पता लग जाता है कि कौन सा बंदा झूठ बोल रहा है, कौन सा बंदा राइट बोल रहा है, कौन से चार बंदों की Pricing मैच हो रही है, तो आपको पता लग जाता है कि वाली Pricing सही Pricing है और जब पांचों बंदा है वो मेरे को गलत Pricing दे रहा है। तो इससे आपको एक ओवरऑल चीज़ों का भी अंदाज़ा हो जाता है और चार पांच लोगों से बात करके आपको पता लग जाता है कि हाँ मोटा मोटा आप लोगों को ये डॉक्यूमेंटेशन चाहिए और इतना ड्यूटी लगेगा और इतना इसका Pricing रहने वाला है और कॉस्टिंग आपका इतना जो लैंडिंग लैंडेड कॉस्ट है वो इतना आपका पड़ने वाला है। सिक्स पॉइंट जो आप लोगों को ध्यान में रखना है before finalising any CHA freight forwarding agent वो है कि आप उसकी ऑफिस में जाके एक फाइनल विजिट ज़रूर करें before giving him the shipment. तो जब आपका सारा चीज़ हो गया, आपने देख लिया कि आपके साथ कोलैबोरेटिव है, उसकी Pricing अच्छी है और उसका पोर्ट Port Coverage भी है, जिस भी पोर्ट पर आप इंपोर्ट कर रहे हैं वहाँ पे उसका ऑफिस भी है, Domain Expertise भी है, Pricing भी उसने सही दे दी है। फाइनली उसको शिपमेंट देने से पहले एक बार उसको ऑफिस में जाके ज़रूर चेक कर ले कि ऑफिस का क्या वाइब है, कैसे लोग काम कर रहे हैं, कितना उसका ऑफिस में प्रेजेंस है और क्या क्या उसका ओवरऑल ऑफिस दिखता है, किस तरीके से वो लोग काम करते हैं। तो उससे आपका एकदम जो है फाइनल बॉट एकदम बढ़िया हो जाएगा सब कुछ और शिपमेंट जब अब आई आएगी तो आप लोगों को एक पीस ऑफ माइंड रहेगा कि आपका Customs Clearance बहुत ईजिली करा देगा। How to choose the right CHA के Conclusion की बात करूँ तो मेरे हिसाब से जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि जो भी CHA को आप फाइनल कर रहे हैं वो ये ज़रूर देख लें कि वो जो है आपके साथ कितना कोलैबोरेटिव और कितना आपके साथ वो प्रोएक्टिवली बात कर रहा है, कितने ईजिली आपके सवालों का जवाब दे रहा है, कितना ईजिली वो सोच रहा है कि जब भाई इसकी पहली शिपमेंट है, पहले शिपमेंट में थोड़ा कम कमाएंगे बट इसका अगर बिजनेस चलेगा तो आगे ये बहुत सारी शिपमेंट मंगवाएगा, बहुत सारी शिपमेंट मंगवाएगा तो हो सकेगा कि हमें देगा और तब हम थोड़ा थोड़ा करके इससे कमा लेंगे। तो वो माइंडसेट CHA का होना है, किसी भी और बिजनेस का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इस चीज़ को ज़रूर ध्यान में रखें बिफोर फाइनलाइजिंग एनी CHA और फॉरवर्डिंग एजेंट। अब बात करते हैं इस वीडियो के सेकंड पार्ट की, which is when to choose the right CHA। आपको ऐसा नहीं है कि आप पहली शिपमेंट करने वाले आपने डिसाइड कर लिया कि मैं ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट में इंपोर्ट करूंगा और आपने आधा अपना टाइम अपना CHA ढूंढने में ही बर्बाद कर दिया, freight forwarding एजेंट लोगों से बात करने में ही सारा का सारा टाइम चला जा रहा है, आप अपनी शिपमेंट की तरफ ध्यान नहीं दे पा रहे, प्रोडक्ट की तरफ जो बाकी सारे अपना खुद का बिजनेस है उसकी तरफ ध्यान नहीं दे पा रहे। ऐसा नहीं होना चाहिए। आप लोगों को CHA की ज़रूरत तभी पड़ने वाली है जब आपकी शिपमेंट जो है वो बल्क क्वान्टिटी में आप इम्पोर्ट कर रहे हैं या बहुत वैल्यूएबल क्वांटिटी में इंपोर्ट कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए, इसका कोई रिटर्न मेथड तो नहीं है, बट मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से जब आपकी शिपमेंट पैंतालीस पचास किलो से ऊपर चली जाए या आपका जो शिपमेंट का वैल्यू है वो आपका आठ दस लाख रुपए तक पहुंच जाए, तब आप एक CHA हायर करें। उससे पहले आपको CHA हायर करने की ज़रूरत नहीं है। उससे पहले आप कर ये सकते हैं, उससे पहले जिस भी सप्लायर से आप इंपोर्ट करते हैं उस सप्लायर को आप ये बोलिए कि मेरे को जो है ये शिपमेंट डीडीपी या डीएपी टर्म्स में चाहिए। देखिए ये इनको टर्म्स होता है, इसके ऊपर मैंने वैसे तो एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है जिसको आप इस वीडियो को खत्म करने के बाद देख सकते हैं, मैं आई बटन में डाल दूंगा। बट ये जो दो टर्म्स है ये सबसे ज़्यादा ईजी और सबसे ज़्यादा सेफ टर्म है when it comes to importing your first product, importing your sample. इसमें होता यह है कि at the time of payment supplier आपसे सारी चीज़ें इंक्लूड करके ले लेता है और डीडीपी डीएपी टर्म्स ये डिसाइड करता है कि शिपमेंट को पिकअप से लेकर डिलीवरी तक का किसका कितना रिस्क और कॉस्ट रहने वाला है। मतलब शिपमेंट को पिक करने से लेकर Customs Clearance से लेकर आप सारा काम करने वाले हैं, आपका सारा कॉस्टिंग रहने वाला है या सप्लायर सारी चीज़ें कर, करने वाला है। तो डीडीपी डीएपी में सारा काम सप्लायर की तरफ होता है, तो at the time of product payment वो सारी चीज़ें इंक्लूड करके आपसे ले लेता है। आपको बीच में किसी और बंदे से बात करने की ज़रूरत नहीं है, किसी और third party CHA, freight forwarding, certification, किसी से कुछ बात करने की ज़रूरत नहीं है। इस केस में होता यह है कि आपका जो शिपमेंट है वो ये सप्लायर fedex, dhl यूपीएस या किसी और कुरियर एजेंट को हैंड ओवर कर देता है और वो कुरियर एजेंट ही सप्लायर के ऑफिस से माल को पिक करना, वो लोकल ट्रांसपोर्ट करवाना, पोर्ट में कस्टम क्लियरेंस कराना, फ्रेट अरेंज करना, इंडिया में आने के बाद उसका कस्टम क्लियरेंस कराना, इवन ड्यूटी पे करना, ड्यूटी पे करने के बाद आपके डोर तक डिलीवरी करना, ये सारा काम ये एजेंट करता है। और ये सारा काम का जो पेमेंट है और सब कुछ पेमेंट है और एक्सपेंसेस है, ये आपका सप्लायर ऑलरेडी उसको दे चुका होता है। तो आपको कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं होती है, कुछ भी अलग से दस लोगों से बात करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो डीडीपी और डीएपी में एक ही फ़र्क है कि डीडीपी में आप लोगों को कुछ भी पे करने की ज़रूरत नहीं है। डीएपी में ये होता है कि at the time of custom clearance जो भी कुरियर एजेंट है वो आपसे एक कस्टम ड्यूटी के नाम पे एक फ़ीस चार्ज करेगा, जो भी कस्टम ड्यूटी आपको लगेगी। डीएपी में ये होता है। डीडीपी में आपको कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं है, सारा चीज़ आपके प्रोडक्ट के कॉस्टिंग के अंदर ही इंक्लूड रहता है। तो ये दो टर्म आप यूज़ करते हैं तो आप लोगों को CHA या फ्रेट फॉरवर्डिंग एजेंट अलग से हायर करने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर मैं Conclusion की बात करूँ कि when to choose the right CHA का Conclusion क्या है, तो जब आपकी शिपमेंट जो है पैंतालीस पचास किलो से ज़्यादा हो जाए या आप लोगों का जो शिपमेंट का वैल्यू है वो आठ दस लाख को टच करता है, तब आप एक डेडिकेटेड CHA या फ्रेट फॉरवर्डिंग एजेंट को हायर कर सकते हैं। और उसका फ़ायदा क्या है, देखिए उसके तीन चार फ़ायदे हैं। सबसे पहला कि आप लोगों को डेडिकेटेड सर्विस मिलती है। दूसरा यह है जब फ्रेट जब आपका वेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो आपकी शिपमेंट का मेजर कॉस्ट जो है फ्रेट में चला जाता है और dedicated C H A and freight forwarding agent जो है इस फ्रेट का यानी पर केजी का जो कॉस्ट है वो बेटर देन यूपीएस या dhl देगा आप लोगों को, या आपके सप्लायर से भी अच्छा रेट वो देगा। तो इट्स बेटर कि जब आपका शिपमेंट बड़ा हो जाए आप डेडिकेटेड CHA हायर करें ताकि वो आप लोगों को पर केजी का वेट यानी फ्रेट का वेट बेटर दे सके। थर्ड ये है कि आपका प्रोडक्ट जो है अगर वैल्यूएबल है तो हो सकता है कि वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड भी है, यानी एलईडी वगैरह आप कुछ इंपोर्ट कर रहे हैं, कुछ मशीनरी इंपोर्ट करते हैं, तो उस टाइम पे एक डेडिकेटेड CHA या फॉरवर्डर आपको डॉक्यूमेंटेशन में एंड कंप्लाइंस मैनेजमेंट में एंड आपको शिपमेंट को प्रायोरिटी क्लियरेंस में क्लियर करने में हेल्प कर सकता है। फोर्थ और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जब भी आपको डेडिकेटेड CHA हायर करते हैं तो उसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि ये जो डेडिकेटेड CHA है, freight forwarder है, ये आपको एक प्रायोरिटी सर्विस देता है। आप लोगों को पूरा पता है कि भाई कुछ भी होता है तो मैं इस मेरे को इस बंदे को फ़ोन घुमाना है और मेरे को पता लग जाएगा। फॉर एग्जांपल जब आप एक डेडिकेटेड CHA को हायर करते हैं तो आप सीधा बॉस से बात करते हैं उस कंपनी के और बॉस आपको बता देता है कि आपकी शिपमेंट का क्या स्टेटस है, कहाँ पे अटका हुआ है। तो अब बात करते हैं इस वीडियो के थर्ड पार्ट की, which is how to import without a CHA और फ्रेट फॉरवर्डिंग एजेंट। ये कुछ नया सुना होगा, जी हाँ, बट बिल्कुल सच है और बिल्कुल आ, सही है कि आप लोग बिना CHA freight forwarding agent के भी अपना इंपोर्ट कर सकते हैं। वो होगा इस तरीके से कि आपको जो इंपोर्ट है वो डीडीपी या डीएपी टर्म्स में करना है, या इन केस अगर डीडीपी डीएपी टर्म्स नहीं भी होता है दूसरे टर्म्स में भी आप कर सकते हैं, बट आप अपने सप्लायर को बोलेंगे, बट वो मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ। और ये आपको करना तब है जब आपकी शिपमेंट जब आपकी शिपमेंट छोटी हो, यानी पैंतालीस पचास किलो से नीचे हो, जैसे मैंने सेकंड पॉइंट में बताया, और उसका वैल्यू भी लेस हो। इस केस में वही होता है कि आप लोगों को जो है डीडीपी डीएपी में आपको लेना है। डीडीपी डीएपी में आपका कोई भी रिस्क या खर्चा नहीं होता है, सारा काम आपका सप्लायर और ये कुरियर एजेंट यानी कि dhl, fedex, UPS, aramex ये लोग कर देते हैं। आप लोगों को अलग अलग बंदों से बात करने की भी ज़रूरत नहीं होती है।
बट डीएपी में आप लोगों को बस कस्टम ड्यूटी पे कर देनी है और कुछ भी पे नहीं करना है। डीडीपी में जनरली डीडीपी में आप लोगों को कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं है, सारा काम ये कुरियर एजेंट करा देता है। बस जब आप इनका इम्पोर्ट होता है इंडिया में तो आप लोगों को अपना के वाई सी इनके साथ कर लेना है। के वाई सी में वही आपका जी अगर कंपनी वाला है तो G S T, PAN, A D code वगैरह आपको कर लेना है। अगर आप पर्सनल इंपोर्ट कर रहे हैं तो आपके पर्सनल पैन के कार्ड के थ्रू ही सारा का सारा import Clearance का काम हो जाता है। तो जब आपकी शिपमेंट छोटी हो और लेस वेरिएबल है तो आप बिना CHA के भी, बिना फॉरवर्डिंग एजेंट के भी इंपोर्ट कर सकते हैं। सारा काम आपका जो है ये U P S, D H L, fedex, aramex जैसी जो कुरियर कंपनीज हैं, इंटरनेशनल कुरियर कंपनीज, ये हैंडल कर लेगी। I hope कि ये वीडियो देखने के बाद आपको लोगों को customs house agent और फ्रेट फॉरवर्डिंग एजेंट से रिलेटेड जितनी कंफ्यूजन थी सारी की सारी क्रिस्टल क्लियर हो गई होंगी और अब आप लोगों को किसी और क्रिएटर की वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और अगर आप एक न्यू इंपोर्टर है और अलीबाबा से कुछ इंपोर्ट करने का सोच रहे हैं तो इस वीडियो को जरूर देख लेना। ये एक आप लोगों के लिए मिनी कोर्स है अलीबाबा से किस तरीके से इंपोर्ट करना है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।